खुद से जीतने और खुद से सीखने वालों को मेरा सलाम। नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel NHICS MPPSC में।
तो हम लोग देख रहे थे टू द पॉइंट प्रोग्राम, या हम कहें कि पॉइंट नोट्स स्टडी के तौर पे हम लोग paper 4 मुख्य परीक्षा का जो paper 4 है ethics, उसमें हम लोग सेकंड यूनिट की बात कर रहे थे, इकाई 2 की बात कर रहे थे। और उसमें जो है तो हम लोगों ने पहला टॉपिक जो उसका है वो हमने पूरा कर लिया था। दूसरा टॉपिक जो अभिक्षमता और लोक सेवा हेतु आधारभूत योग्यताएं थीं और मूल्य थे, उनके बारे में हम चर्चा कर रहे थे। तो हम लोग सत्यनिष्ठा, निष्पक्षता एवं असमर्थकवादी पर हमने बात कर ली थी। आज जो हमारा विषय रहेगा, तो आज जो हम देखेंगे वो रहेगा वस्तुनिष्ठता, लोक सेवा के प्रति समर्पण और समानुभूति। इतनी चीज़ें हम आज देखेंगे। शेष के जो दो टॉपिक रहेंगे नेक्स्ट वीक आपको कराए जाएंगे। तो चलिए हम लोग जल्दी से शुरू करते हैं अपना टू द पॉइंट प्रोग्राम। तो आज जो है तो छठी क्लास रहेगी, है ना। और आपको पता ही है हमारी टैगलाइन है हम ज़रूर जीतेंगे, है ना। हम अभ्यास करेंगे, लिखेंगे, answer writing करेंगे और हम ज़रूर जीतेंगे। तो सबसे पहले आती है वस्तुनिष्ठता। वस्तुनिष्ठा को आप सामान्यतः समझ सकते हैं, जैसे आप बोलते होंगे कि भाई आपका पेपर कैसा है, प्री कैसा होता है, तो वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का आधार होता है, है ना, वस्तुनिष्ठ प्रश्न होते हैं उसमें। उसी तरीके से यहाँ पे भी है। वस्तुनिष्ठा मतलब क्या कि आपको ऑप्शन दे रहते हैं चार, उन चार में से ही आपको जो सही फैक्ट है उसे आपको चुनना है। तो यहाँ पे भी वस्तुनिष्ठा का मतलब वही है। तो हम यदि परिभाषा की बात करें टू द पॉइंट, तो परिभाषा आप ये लिखेंगे कि तथ्य या घटना का उसके वास्तविक रूप में ही विश्लेषण करना वस्तुनिष्ठता कहलाता है। मतलब यदि कोई निर्णय है, कोई निर्णय है तो वह तथ्य और तार्किकता के आधार पर किया जाए तो उसे वस्तुनिष्ठता कहते हैं। उस गुण को वस्तुनिष्ठता कहते हैं, उस मूल्य को वस्तुनिष्ठता का मूल्य कहते हैं, जब किसी तथ्य या घटना को उसके वास्तविक रूप से ही विश्लेषित किया जाए। अब होता क्या है, सामान्यतः व्यक्ति निर्णय करता है तो उसके व्यक्तिगत चेतना में, व्यक्तिगत मस्तिष्क में जो कुछ बातें रहती हैं, कुछ आधार रहते हैं, उनके आधार पर वह निर्णय करता है। लेकिन वस्तुनिष्ठ, जब आपके अंदर वस्तुनिष्ठता का मूल्य होगा तो आप अपनी व्यक्तिगत चेतना में उपस्थित आधारों से जो मुक्त हैं, है ना, अपने सभी आधारों से मुक्त रहकर जो फैक्ट है, जो तथ्य है, जो वास्तविकता है, उसके आधार पर आप निर्णय करेंगे, यही वस्तुनिष्ठता है। अब इसे आधारभूत मूल्य मानने के कारण क्या हैं, है ना, ये क्वेश्चन हो सकता है आपसे कि हम वस्तुनिष्ठता को आधारभूत मूल्य क्यों माने। तो इसमें मैंने पॉइंट नोट किए हैं, आपको पॉइंट देखने हैं कि पहला पॉइंट इसमें से है कि तटस्थ होकर कर्तव्य पालन में, तटस्थ होकर कर्तव्य पालन में इसकी महती भूमिका रहती है, है ना। क्योंकि जब भी आप निर्णय करेंगे, जो भी आपका कर्तव्य है एक अधिकारी के तौर पे, लोक सेवक के तौर पे, तो यदि आपके अंदर वस्तुनिष्ठता नहीं है, ऑब्जेक्टिविटी नहीं है, तो आप अपना कर्तव्य तटस्थ आधार पर नहीं कर पाएंगे। तो क्योंकि वस्तुनिष्ठता हमें तटस्थता प्रदान करती है, इसलिए हमें इसे आधारभूत मूल्य मानना चाहिए। दूसरी बात आती है विवेकाधीन शक्तियों का उचित प्रयोग, है ना। पहला तो आ गया तटस्थता, दूसरा आ गया विवेकाधीन शक्तियों का उचित प्रयोग, है ना। क्योंकि आप एक प्रशासक रहेंगे तो आपके अंदर कई सारी विवेकाधीन शक्तियां रहेंगी जो आपके अनुसार की जाएंगी। तो उस समय आप अपनी उन शक्तियों का उचित प्रयोग करें, अनुचित प्रयोग ना करें, इसके लिए भी जो है तो वस्तुनिष्ठता अत्यंत आवश्यक है। तीसरी बात हम लोग करते हैं तो यह है नैतिक दुविधा में सही निर्णय करना। कभी-कभी स्थिति ऐसी आती है कि आपके सामने दो विकल्प आ जाएंगे, आपका व्यक्तिगत लाभ और सार्वजनिक लाभ। तो वहाँ पे यदि आपके अंदर वस्तुनिष्ठता है तो आप उसमें सही निर्णय ले पाएंगे और सार्वजनिक जो हित है उसकी ओर जाएंगे, है ना। तो नैतिक दुविधा में सही निर्णय के लिए भी ऑब्जेक्टिविटी जो है तो महत्वपूर्ण है। फिर चौथी बात आती है कार्य के मूल्यांकन में। यदि आपका कोई अधीनस्थ है या आपका कोई उच्चस्थ है, है ना, क्योंकि आप उच्चस्थ हैं और तो आप किसी अधीनस्थ का मूल्यांकन करेंगे, किसी कार्य का मूल्यांकन करेंगे, तो यदि आप उस कार्य का जो मापदंड है उसके आधारों पर ही मूल्यांकन करेंगे तब तो यह ऑब्जेक्टिविटी है, है ना, और उसका सही प्रभाव भी पड़ेगा। लेकिन यदि आप वस्तुनिष्ठ व्यक्ति नहीं हैं तो आप उसे दूसरे आधारों पर उसका मापन करेंगे, है ना, वहाँ पे भ्रष्टाचार होने की संभावना हो सकती है और वो कार्य भी प्रभावित हो सकता है, तो ये चीज़ हो जाएगी। पांचवी बात आती है कि सांप्रदायिक परिस्थितियों के निपटान में, है ना, क्योंकि आप अधिकारी हैं, आप as a D S P, as SDM, as I S अधिकारी आप कहीं पे पोस्टेड होते हैं तो आपको कई स्थितियां वहाँ पे आ सकती हैं, है ना। कोई दंगा यदि हो गया है, कोई सांप्रदायिक स्थिति निर्मित हो गई है, तो किस तरीके से आप उसे मैनेज करेंगे, इसके लिए भी आपको तथ्यों पर बात करनी होगी। छठा और अंतिम पॉइंट है इसमें कि कुशल एवं प्रभावी सेवा वितरण में, है ना, क्योंकि आप एक कुशलता के साथ एक कुशल अधिकारी के तौर पर आप काम करेंगे तो आपके अंदर बहुत सारी योजनाएं आएंगी, है ना। सरकार के द्वारा लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए बहुत सारी योजनाएं आती हैं, तो उनके क्रियान्वयन के लिए भी आपको वस्तुनिष्ठ आधार का चयन करना पड़ेगा, है ना। तो इस तरीके से आप बताएंगे कि वस्तुनिष्ठता को आधारभूत मूल्य मानने का हमें निम्नलिखित कारण है, है ना। एक सिविल सेवक के अंदर वस्तुनिष्ठता क्यों होनी चाहिए, यदि ये प्रश्न भी आता है तो आप इसमें ये विभिन्न पॉइंट आप इसमें दे सकते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, अपना अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट क्या है हमारे पास, है ना। तो अगले पॉइंट के तौर पे हम लोग देखते हैं हमारा जो दूसरा आधारभूत मूल्य है वो क्या है, लोक सेवा हेतु समर्पण या लोक सेवा के प्रति समर्पण। समर्पण का मतलब क्या होता है? समर्पण का सामान्य सा अर्थ है कि खुद को समर्पित कर देना, पूर्णतः लगा देना, है ना।
पूरे तरीके से, तन मन धन, है ना, वो है ना कि सब कुछ है तेरा क्या लागत मेरा, है ना, तन मन धन सब कुछ समर्पित कर दिया। तो वही है लोक सेवा के प्रति। आप जिस सेवा में हैं, आप एक लोक सेवा के तौर पे काम कर रहे हैं, तो आप, आपकी जो लोक सेवा है, आपकी जो नौकरी है, तो नौकरी नहीं है, ये एक सेवा के तौर पर कार्य करेंगे आप उसमें पूर्ण समर्पण के साथ। तो यदि हम परिभाषा के तौर पे देखें तो हम बताएंगे कि किसी उद्देश्य के प्रति, किसी उद्देश्य के प्रति तीव्र भावनाएं पैदा करती है, है ना, तीव्र भावनाएं पैदा होती हैं जो व्यक्ति के व्यवहारों को नियंत्रित करती है, यह लोक सेवा के प्रति समर्पण कहलाता है। या और सिंपल करें हम लोक सेवा के प्रति समर्पण को, तो हम बताएंगे कि कर्तव्य और दायित्व के प्रति, कर्तव्य और दायित्व के प्रति प्रतिबद्धता या निष्ठा की जो तीव्र मनःस्थिति होती है, ऐसी मनःस्थिति जो आपका कर्तव्य है, जो दायित्व है, जो लक्ष्य है, उसे प्राप्त करने में आप खुद को पूर्णतः समर्पित कर देते हैं, पूर्णतः लगा देते हैं, निष्ठावान हो जाते हैं, तो वह मनोस्थिति ही लोक सेवा के प्रति समर्पण कहलाती है। अब यदि कोई आपसे पूछे कि आप किस तरह पहचान पाएंगे या क्या लक्षण होते हैं समर्पण के, है ना, यदि आप अभ्यर्थी हैं, आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो कैसे कोई व्यक्ति पहचान पाएगा कि भाई आप इस परीक्षा के प्रति पूर्णतः समर्पित हैं, अपने लक्ष्य के प्रति पूर्णतः समर्पित हैं। तो यदि हम नौकरी की बात करें, शिक्षा की बात करें, तो हर क्षेत्र में एक चीज़ है कि उसे आप जो भी काम कर रहे हैं तो उसे एज अ सेवा भाव लें, है ना। आप नौकरी के तौर पर काम ना करें, जॉब के तौर पर नहीं, बल्कि सर्विस के तौर पर आप उसमें काम करें, है ना। तो नौकरी को सेवा के भाव से देखेंगे आप। और यदि आप विद्यार्थी हैं तो आप उसे अपनी पूजा की भांति देखेंगे। पूजा मतलब पूजा नहीं है ना, पूजा प्रेयर, उस हिसाब से कि ये हमारा इष्ट है, है ना, और हम इसकी पूजा कर रहे हैं, तो तन मन धन से आप उसमें समर्पित हो जाएंगे। अगला यदि हम लक्षण बताएं या पहचान बताएं, तो जब भी कभी आप वंचितों की या जो शोषित हैं, जो दलित हैं, उनकी आप सहायता करेंगे, उनको योजनाओं का लाभ देंगे, तो आपके अंदर संतोष का भाव आना चाहिए कि हाँ फाइनली इसका जो अधिकार था वो हमने दे दिया। तो ये भी एक समर्पण का मूल्य है, जो समर्पण की का लक्षण है जो आपको दिखेगा। फिर एक बात आती है नियमोन्मुख और परिणामोन्मुख। नियमोन्मुख मतलब कोई भी कार्य ऐसा करना जो नियम के साथ ही हो, यदि नियम से वो इतर है या नियम के विरुद्ध है तो आप वो कार्य नहीं करेंगे। लेकिन यदि आप उस सिविल सेवा के प्रति समर्पित हैं तो आप देखेंगे कि यदि किसी व्यक्ति के पास, किसी सज्जन के पास, किसी दलित के पास, यदि किसी वंचित के पास यदि कोई कागज़ नहीं है, कोई नियम जो है उस उस नियमों की श्रृंखला में कोई एक पॉइंट है जो वो मिस कर रहा है, तो आप देखेंगे कि भाई यदि हम इसे यह सहायता देते हैं, उदाहरण के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना, तो यदि आप उसे देते हैं तो उसका परिणाम अच्छा होगा, है ना, चूँकि वो लाभार्थी व्यक्ति था और उसे वो मिला। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे आपने नियमोन्मुखी को निम्न स्थान दिया, आपने ध्यान दिया परिणामोन्मुख पर, है ना, कि परिणाम अच्छा होना चाहिए। तो इस तरह की कार्य पद्धति का यदि विकास हो तो आप तब भी माने कि मेरे अंदर समर्पण का भाव है।
फिर आपके अंदर सबसे बड़ी बात आनी चाहिए सबका साथ सबका विकास, सबको समान मानना, है ना, सबको साथ लेके चलना। आप कोई अधीनस्थ कर्मचारी है तो आप उसको एज अ नौकर ट्रीट ना करें, है ना, वो भी मनुष्य है, उसने भी कुछ परीक्षाएं पास की होंगी तो वहाँ पे है वो, है ना, आपने उससे थोड़ी बड़ी परीक्षाएं जो है तो पास की हैं, है ना, लेकिन आपको सबको लेके चलना है। आप देखेंगे यदि कहीं पे आप एज SDM जाते हैं तो आपके जो अधीनस्थ हैं उन्हें यदि आप साथ लेके चलेंगे तो आपको जो रिपोर्ट कार्ड रहेगा बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि सभी लोग मन से काम करेंगे, है ना। तो सबका साथ सबका विकास जो है तो ये भी एक भाव है जो समर्पण के दौर देखने को मिलता है। फिर बात आती है छोटे बड़े का जो भाव है उसकी समाप्ति, है ना। आप बड़े अधिकारी हो गए तो आपके अंदर अधिकारीपन आ गया, है ना, कि अरे नहीं मैं तो बड़ा अधिकारी हूँ, अफसर हूँ मैं, ये छोटे लोग हैं, ये क्लर्क है, ये भृत्य है, ये बाबू है, है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, आप सबको साथ लेके चलेंगे। और छोटे और बड़े का भाव जब आपके अंदर से ख़त्म हो जाए या स्व और पर का भाव आपके अंदर से ख़त्म हो जाए तो वह क्या है, आप मानिए कि आप समर्पण के भाव की अवस्था में आ चुके हैं। तो इस तरीके से हम लोग जो है तो समर्पण को हमने देखा। अब बात आती है समर्पण जो भाव है, है ना, लोक सेवा के प्रति समर्पण का भाव है, उसका महत्व क्या है, आखिर कौन से महत्व हैं इसके। यदि किसी व्यक्ति के अंदर, किसी लोक सेवक के अंदर समर्पण का मूल्य आ जाता है तो वह व्यक्ति किस तरह प्रशासन प्रशासन में महत्वपूर्ण होगा, तो उसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करते हैं, है ना। तो सबसे पहली बात तो आती है जन सहभागिता। जन सहभागिता कैसे? यदि आप समर्पित व्यक्ति हैं तो जनता आप में विश्वास करेगी, और जनता यदि आप में विश्वास करेगी तो वह आपके द्वारा चलाए जा रहे सभी कार्यक्रमों में क्या करेगी, सहभागिता करेगी, और जब सहभागिता करेगी तो उसका अच्छा परिणाम देखने में मिलेगा। दूसरी बात आती है लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना में बल। चूँकि हमारा संविधान यह बताता है कि हमें लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है, ना कि किसी पुलिस प्रशासन, पुलिस शासन के राज्य की, है ना। तो लोक कल्याणकारी राज्य के तौर पे भी समर्पण का विशेष महत्व है। तीसरा पॉइंट आता है निजी स्वार्थ की समाप्ति। यदि आप में समर्पण का भाव है तो आप निजी हित से ऊपर उठ चुके हैं। आप निजी हित की जगह पे आप सार्वजनिक हित देखेंगे, स्व के स्थान पे आप पर का भाव रखेंगे, है ना। तो यह क्या है, यह समर्पण के भाव से ही आपके अंदर विकसित होगा। चौथी बात आती है सुशासन की स्थापना। सुशासन मतलब अच्छा शासन। एक तो शासन वो है जिसमें लाल फीता शाही है, भ्रष्टाचार है, है ना, लेट लतीफ़ी है, भाई भतीजावाद है, है ना। और एक सुशासन है मतलब सभी काम जो भी नियम है, जो निर्धारण है, उसके हिसाब से काम किया जाना, तो सुशासन है ना, अच्छा शासन। तो यदि आप समर्पित हैं कार्य पर तो आप शासन का जो है तो अच्छे शासन में परिवर्तित करेंगे। फिर बात आती है सेवा भावना व समर्पण। सेवा भावना मतलब क्या कि आपको उसको नौकरी के तौर पे नहीं लेना है, सेवा के तौर पे लेना है कि हम सेवा कर रहे हैं, है ना, हम समर्पित हैं इसके प्रति, तो उस तौर पे जो है तो आपको ये चीज़ें लेनी है, है ना। तो इस तरीके से आप बता पाएंगे।
फिर बात करें यदि हम छठे पॉइंट की बात करें तो छठा पॉइंट कहता है कि लोकहित का जो है संरक्षण और संवर्धन होगा। यदि आप समर्पित हैं तो जनता का जो हित है उस उसका संरक्षण किया जाएगा, उसकी सुरक्षा की जाएगी और उसे संवर्धित भी किया जाएगा, उसका विकास भी किया जाएगा जनता के हित का। फिर अगला पॉइंट आता है नीतियों का प्रभावी एवं उचित क्रियान्वयन। तो जो नीतियाँ सरकार के द्वारा बनाई जाती हैं, एक अधिकारी के तौर पर आपका एक कर्तव्य है कि आप उन नीतियों को प्रभावी तौर पर लागू कराएं, जो उचित लाभार्थी हैं उनको उसका लाभ मिले, है ना। तो इसके लिए क्या है, आपको समर्पित भाव का होना आवश्यक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने लोक सेवा में समर्पण का भाव जो मूल्य था उसे हमने समझा। अब जो अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट हमारे पास आता है समानुभूति, है ना। समानुभूति को आप इसी हिसाब से समझ सकते हैं, समान धन भूति, है ना, समान धन अनुभूति, या तो आप ऐसे लिख सकते हैं सम धन अनुभूति, है ना। तो समधन अनुभूति हो गया, समानुभूति, है ना। तो मतलब एक समान जैसी अनुभूति सामने वाले व्यक्ति को हो रही है, जो भाव सामने वाले व्यक्ति के अंदर आ रहा है वही भाव आपके अंदर भी, आप भी उसे ग्रहण करें उसी तरीके से। तो ये क्या होता है, ये होता है समानुभूति। हम परिभाषा की बात करें तो परिभाषा हम लोग बताएंगे कि वह सांवेगिक समझ या क्षमता जिसमें दूसरे व्यक्ति की स्थिति और भावनाओं को या मनः स्थिति को सटीक रूप से महसूस करना और समझना, जो सटीक रूप से समझने या महसूस करने का जो मूल्य है वही समानुभूति कहलाती है, है ना। तो सांवेगिक समझ या जो क्षमता है आपके अंदर, किसी दूसरे व्यक्ति को क्या दुख है, यदि आप उसको, आप उसका दुख आप महसूस कर पा रहे हैं तो आप उसके लिए कुछ अच्छा कर पाएंगे, है ना। यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि यहाँ पे स्व और पर का अंतर समाप्त हो जाता है। मतलब जब आपके अंदर समानुभूति का गुण, समानुभूति का मूल्य आपके अंदर आएगा तो आप देखेंगे कि आपके द्वारा किया गया जो काम है वह स्वहित के लिए ना हो के परहित के लिए रहेगा। आप ये नहीं सोचेंगे कि मैं, मैं का भाव खत्म होके हम का भाव आपके अंदर आएगा, अर्थात स्व और पर का अंतर समाप्त हो जाएगा। उदाहरण के लिए आप सभी लोगों ने Manjhi the mountain man movie देखी होगी, है ना। उसमें जो नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने जो एक्टिंग की है, तो वहाँ पे आप देखेंगे कि उनकी पत्नी जो है तो पर्वतों से गिर जाती है ना, पहाड़ से गिर जाती है और उसकी मृत्यु हो जाती है। उस चीज़ को वो अपने अंदर लेते हैं और पूरे गांव के विकास के लिए, खुद के लिए नहीं, क्योंकि उनकी पत्नी तो मर चुकी थी, वो चाहते तो कहीं बाहर भी जा सकते थे, लेकिन नहीं, उन्होंने उस गांव के लिए उस पहाड़ को ही तोड़ के और एक सड़क निकाल दी। तो मतलब क्या है, उन्होंने खुद का हित नहीं देखा, उन्होंने जनता का हित देखा, सभी लोगों का हित देखा, है ना। वहाँ पे स्व और पर का अंतर समाप्त हो गया, है ना। और उस मूवी को आप देखेंगे तो आपके अंदर भी समानुभूति का भाव पैदा होगा और आप खुद माझी द माउंटेन मैन जैसे सोचने लगेंगे कि जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं, है ना। तो वो चीज़ें हैं। तो यही क्या है, यही है साम जो है तो समानुभूति, समान रूप से आप सामने वाले के दुख को अनुभूत कर पाते हैं। अब बात आती है इसकी विशेषताओं की कि इसमें विशेषताएं कौन-कौन सी हैं समानुभूति की। तो समानुभूति विशेषताओं के तौर पे आप देखेंगे कि सबसे पहली जो विशेषता है वो यह है कि समस्या निपटान जो है इससे आसान हो जाता है। यदि आपके अंदर समानुभूति का गुण है, आप दूसरों की जो समझ है, दूसरों व्यक्ति की जो स्थिति है, दूसरों की जो भावनाएं हैं उनको आप समझ पा रहे हैं, तो आप समस्या निपटान करने में आप प्रभावी रूप से सफल होंगे। दूसरी बात आती भावनाओं का ज्ञान। आप देखें कहीं दंगा हो गया है और यदि आप समानुभूतिक व्यक्ति हैं, समानुभूति का मूल्य जो है वो आपके अंदर है, तो आप वहाँ पे कोई ऐसी बात नहीं कहेंगे जिससे दंगा भड़क जाए, है ना। आप वहाँ पे अपनी भावनाओं को देखेंगे, सामने वाली भावनाओं को समझने का प्रयास करेंगे। अभी हम लोग जो अपना अगला टॉपिक रहेगा भावनात्मक बुद्धिमत्ता, उस पर हम लोग पढ़ेंगे, है ना। तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे, भावनाओं का ज्ञान हो जाएगा और हम उस हिसाब से अपने आप को मैनेज कर सकेंगे। तीसरी बात आती है सक्रिय श्रवण युक्त, है ना। मतलब आप के अंदर यदि समानुभूति है तो यदि कोई सामने वाला व्यक्ति अपना दुख बता रहा है तो आप पर्याप्त रूप से सुनेंगे उसे, और सुनेंगे जब आप तो भी आप तभी आप महसूस करेंगे कि हाँ इसको क्या दुख है सामने वाले को। यदि उसने कुछ बताना शुरू किया और आपके अंदर अधिकारी का वो आया कि अरे नहीं मेरे सामने कैसे ऐसा बोल रहा है, आप उसे रोक देंगे, तो आप उसे सुन नहीं रहे हैं, है ना। तो इससे क्या होगा, आप समझ नहीं पाएंगे उसकी समस्या को, उसके उसकी परिस्थिति को नहीं समझ पाएंगे, उसकी भावनाओं को नहीं समझ पाएंगे आप, और आप सही निर्णय नहीं कर पाएंगे। तो सक्रिय श्रवण युक्त होना चाहिए। फिर आती चौथी बात आती है कि सांवेगिक बुद्धि युक्त। सांवेगिक बुद्धि मतलब वही कि यदि आप खुद के जो आपके अंदर जो संवेग बुद्धि है, आपके अंदर सोचने की क्षमता है, उस पर आप नियंत्रित करें और सामने वाला क्या सोच रहा है उस चीज़ को भी देखें और उसके बाद आप निर्णय करें, तो वही क्या है, सांवेगिक बुद्धि है। खुद के जो बुद्धि है उस पर नियंत्रण, है ना, खुद का जो अनुभव है, खुद का जो प्रभाव है उस पर बात करना, है ना, और सामने वाले व्यक्ति का जो स्वभाव है, जो उसकी भावनाएं हैं, उसको भी कंट्रोल करना, ये क्या है, सांवेगिक बुद्धि युक्त। तो ये भाव किस में आता है, समानुभूति में आता है। अब बात करते हैं इसे प्रकार कौन कौन से हैं समानुभूति के प्रकार। तो समानुभूति के दो प्रकार हैं, पहला है संज्ञानात्मक प्रकार और दूसरा है भावनात्मक प्रकार। संज्ञानात्मक प्रकार में हम बात करेंगे तो यहाँ पे दो पॉइंट आते हैं। पहला आता है पुनः परिप्रेक्ष्य ग्रहण, पुनः परिप्रेक्ष्य ग्रहण, है ना, पहला ही आता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि पुनः परिप्रेक्ष्य ग्रहण मतलब परिप्रेक्ष्य मतलब क्या होता है, देखना, है ना, दूसरे को देखना। तो अन्य व्यक्ति के व्यवहार को जब आप देखेंगे, समझेंगे, इसका मतलब है कि आपका जो मूल्य है वह संज्ञानात्मक समानुभूति की ओर अग्रसर है, है ना। पुनः परिप्रेक्ष्य ग्रहण, ये बिंदु आपको याद करना है, पुनः परिप्रेक्ष्य ग्रहण, है ना, दूसरे व्यक्ति या अन्य व्यक्ति के व्यवहार को समझा जाता है इसमें। दूसरी बात आती है कल्पना। कल्पना मतलब आप काल्पनिक चरित्र की परिस्थिति को समझते हैं। यदि आप रामचरितमानस पढ़ें, महाभारत पढ़ें, कोई सीरियल देखें, तो आप देखते हैं कि जो काल्पनिक चरित्र है उसी पे आप इतना सम्मोहित हो जाते हैं कि आप पूरे तरीके से उसमें घुल जाते हैं, अरे इसकी डेथ हो गई, अरे ये हो गया, अरे ऐसा हो गया, जबकि आपको हकीकत पता है कि ये चीज़ें तो केवल धारावाहिक है, चल रहा है, ये सीरियल है ये, है ना, लेकिन आप उसमें समान रूप से आप अनुभूत करने लगते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं, कल्पना बोलते हैं ना, कल्पना अनुभूति, कल्पना समानुभूति, ठीक है। फिर बात आती है भावनात्मक समानुभूति की। तो भावनात्मक समानुभूति में जो पहला बिंदु आता है वो आता है समानुभूतिक चिंता।
अब समानुभूतिक चिंता भावनात्मक मतलब आप भावनात्मक रूप से आप जुड़ गए उसे, उससे, है ना, सामने वाले व्यक्ति से आप भावनात्मक रूप से जुड़ गए। तो समानुभूतिक चिंता में होता यह है कि आप जो सामने वाला व्यक्ति है आप उसकी पीड़ा को देखते हैं और आप कोशिश करते हैं, आप चाहते हैं कि उसकी स्थिति में सुधार हो। तो ये होता है समानुभूतिक चिंता। फिर दूसरा बिंदु आता है समानुभूतिक तनाव। तो समानुभूतिक तनाव के अंदर यह चिंता से एक स्तर ऊपर का है, है ना। मतलब आप पीड़ित व्यक्ति की मदद तो करना चाहते हैं, लेकिन आप उसको मदद करने के चक्कर में, है ना, या उसके मदद के लिए आप इतना ज़्यादा परेशान हो जाते हैं खुद जो है तो आप तनाव में आ जाते हैं, स्ट्रेस ले लेते हैं आप। मतलब जब समानुभूतिक चिंता अत्यधिक तीव्रता के साथ उस व्यक्ति के अंदर आ जाए तो उसे हम बोलते हैं समानुभूतिक तनाव। ठीक है, तो ये चीज़ें हो गई। फिर बात आती है कि समानुभूति का जो विकास है उसका विकास कैसे किया जाए, या हम बोलें कि समानुभूति के विकास में किसकी भूमिका है, है ना, कैसे ये विकसित होती है समानुभूति। तो वहाँ पे हम लोग देखेंगे कि सबसे पहला तो कुछ भी चीज़ें हैं, विकास कुछ भी हो रहा किसी भी मूल्य का, तो परिवार वहाँ पे सबसे पहला बिंदु रहेगा, है ना। परिवार मतलब आपका पालन और पोषण, किस तरीके से आपको पाला पोसा गया है, किस समाज में आप रहे हैं, है ना, कैसा परिवार रहा है आपका, उस हिसाब से उसके अनुकूल ही आपके अंदर वो मूल्य देखने को मिलेगा। तो समानुभूति का मूल्य जो है वो आपके अंदर परिवार और आपके पालन पोषण से ही मिलेगा, आएगा, है ना। फिर दूसरी महत्वपूर्ण भूमिका होती है शिक्षण संस्थाओं की। शिक्षण संस्थाओं की हम बात करें तो यहाँ पे हम क्या बता सकते हैं कि विद्यालय हैं, है ना, स्कूल हो गए, फिर क्या हो गए, कॉलेज हो गए, है ना। तो ये सब शिक्षण संस्थाएं हैं, वहाँ पे किस तरीके की बातें आपको सिखाई जा रही हैं, कौन से मूल्य आपको विकसित कराए जा रहे हैं, वही क्या है, वही आपको समानुभूति के विकास में महती भूमिका निभाते हैं। फिर बात आती है विविधता युक्त नीति। कभी भी एक पक्षीय नीति नहीं होनी चाहिए, है ना। कोई भी नीति बना रहे हैं, कोई प्रशासक है, शासक है, आप खुद हैं, तो एक तरफा नीति मत बनाइए, है ना। मध्यम मार्ग पे हमेशा रखिए। जैसे आप यदि प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप इतना टाइट शेड्यूल ना बना लें कि दो दिन बाद आप उससे पीछे हट जाएं, नहीं, आपको मध्यम मार्ग में चलना है। कोशिश करनी है कि अच्छे से अच्छा अपना पूर्ण पूरा प्रयास करना है, लेकिन एक निश्चित सीमा तक करना है जिससे आपका जो मन है तो उस लक्ष्य के प्रति बना रहे, है ना। तो विविधता युक्त नीति भी जो है तो आपको समानुभूति की ओर अग्रसर करती है। फिर बात आती है साहित्य और फिल्म की। तो साहित्य और फिल्म में हम लोग बात करें तो आप यदि ऐसा साहित्य पढ़ते हैं जिस साहित्य में जैसे आप गोदान पढ़ रहे हैं, है ना, गोदान पढ़ रहे हैं आप, कई सारी ऐसी कहानियाँ हैं, है ना, मैला आंचल पढ़ रहे हैं आप, फणीश्वर दास रेणु की, तो उसमें क्या है, आप जुड़ जाते हैं। आप ऐसा साहित्य पढ़ रहे हैं जहाँ पे वंचित वर्ग की बात की जा रही है, दलितों की बात की जा रही है, तो आपके अंदर क्या आएगा, समानुभूति का भाव आएगा, है ना। तो ऐसे साहित्य आप पढ़ें, ऐसी फिल्में आप देखें तो वहाँ पे आएगा, ठीक है। फिर बात आती है समाज में प्रचलित जो रीतियाँ हैं, चूँकि आप समाज का हिस्सा हैं, समाज में जो रीतियाँ चल रही हैं वो कुरीतियाँ भी हो सकती हैं और सुरीतियाँ भी हो सकती हैं, है ना। तो यदि कुरीतियाँ चल रही हैं तो आपके अंदर उस कुरीति के प्रति समानुभूति रहेगी, लेकिन यदि वह कुरीति आपको पता चलेगी कि भाई कुरीति है, यह गलत है, तो आप उसका विरोध करेंगे और उस पीड़ित व्यक्ति के प्रति आप समानुभूति का भाव रखेंगे।
फिर बात आती है कुछ समूह हैं, जैसे कोई वंचित वर्ग है, दलित वर्ग हो गया, सामाजिक कुरीतियों से ग्रस्त जो ग्रुप है, है ना, समूह है, उससे मिलान हो गया। तो इन सबसे यदि आपको मिलवाया जाए शुरू से ही तो आपके अंदर समानुभूति का मूल्य जो है तो विकसित होगा। अब इसका प्रोत्साहन कैसे किया जा सकता है? तो भाई जो सामाजिक विधान है, जैसे दहेज प्रथा अधिनियम आ गया है ना, दहेज विरोध अधिनियम आ गया है ना, सती प्रथा विरोध आ गया, निषेध अधिनियम आ गया, S T S C act आ गया है ना, ऐसे बहुत सारे सिविल जो अधिकार अधिनियम है वो आ गया है ना। तो ऐसे कई सारे जो हैं तो विधान आ गए हैं। तो इससे भी क्या हो रहा है, व्यक्ति के अंदर समानुभूति का भाव आ रहा है, हम सब बराबर हैं का भाव आ रहा है। शिक्षा के स्तर को बढ़ाया जाए, है ना, शिक्षा के स्तर को बढ़ाया जाए, नागरिक जो वहाँ पे कहना चाहिए कि नैतिक शिक्षा भी वहाँ पे दी जाए, है ना। सामाजिक समरसता का प्रचार प्रसार किया जाए दूरदर्शन के माध्यम से, टीवी के माध्यम से, रेडियो के माध्यम से। तो इस तरीके से हम लोग समानुभूति का प्रसार कर सकते हैं और उसमें इन सभी चीज़ों की जो उपरोक्त जो चीज़ें हैं उनमें इसकी महती भूमिका होगी, है ना। तो इस तरीके से हम लोगों ने अपना ये आज का टॉपिक हमने समाप्त किया है, है ना। और आप इसको लिखने का प्रयास करें, क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में लिखने का प्रयास करें, है ना। और हम कोशिश करेंगे कि एक दो कक्षाएं सप्ताह में और बढ़ाई जाएं, है ना। जैसा आपका रिस्पांस रहेगा उस हिसाब से हम लोग कक्षाओं को आगे पीछे करते रहेंगे। तो यहाँ पे हम लोगों ने इसे देख लिया है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक है, बढ़िया है। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि हमारा प्रयास अच्छा लगे तो आप इसे प्रोत्साहित भी ज़रूर करें, जिससे हमारा मोटिवेशन वीडियो बनाने के लिए बना रहे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, कोशिश करते रहिए, क्योंकि कोशिश किए बिना जय जयकार नहीं होती। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।